कौर्बा के बांकी मोंगरा में हुए ठगी के मामले में पुलीस ने चार आरोपियों को ग्रफतार किया था एक सप्ताह पूर्व महिला आरोपी को भी दिल्ली से ग्रफतार किया था पुलिस ने मामिले के मुख्या आरोपी प्रविन कुमार मिश्रा को भी पकड़ने में सफलता हासिल की है आरोपी प्रविन मिश्रा उत्तरप्रदिस के गौतम बुधनगर जीला जेल में निरूध था जिसे प्रोडक्शन वाररن पर कुर्बा लाया गया है आरोपी प्रविन विश्रा ने फरजी कॉल सेंटर और रिक्वार्मेंट एजिंसी चला कर नौकरी लगाने का जहासा दे कर बिरुजगारों को लाखो कचूना लगाया था इस मामले में 45 दिनों से वह जीला जिल गौतम बुध नगर में निरूध था ठकराज का शिकार बाकी मुंगरा निवासी विवेक कान समीर भी हो गया था जीला नियायाले गौतम बुध नगर से आरोपी का प्रोडक्शन वारंड प्राप्त कर कोर्बा लाया गया दो दिनों तक पुलिस रिमांड पर उससे पुष्टाश की जा रही है पुष्टाश में उसने बताया कि फरजी कॉल सेंटर के नाम से वह ग्राहा फसा कर उन्हें ठकता था इस पैसे से वह एशो आराम की जिन्दगी जी रहा था आरोपी के कबजे से पजेरो वहन क्रमांक एचर 26 सीडी 9897 दो मोबाइल एक सीम गोल स्किम कार्ड फोर एटियम कार्ड सहित 15 लाक दस जार रुपए की मश्रू का ब्रामत की गई है मिला हुआ है तो प्रमीर मिफ्रा जो है उत्तर प्रदेश के गौत्तम बुद्ध नगर जीले के फुरजपूर के अभरात कमांग 15 और 96 बटे उन्नीश धार साथ सुबीस के प्रक्रण में जीला जेल में नेरुत था पिछले पैदाड़ी दिनों से जो फर्जी कॉल से लिकर और रिक्रूट्में के इजिनिफी चला करके नौक्रे लगाने के नाम पर लगतार भोले भाले गयर ज़गारपो दोखा धरी कर आतिकलाब प्राप्त कर दाथा आरुपी जो है पढ़ा लिखा सातीर किश्मर का है और दोखा धरी को अंजाम देने जो लिए नए नए तक्नीकों साधनों का इस्तिमाल करता है बोले भाले लोगों को लोभन दे करके अपनी बातों में फसा ले रहा था इसी कर शीकार थाना बाकी मोंगरा के प्रात्रमां मानी नियलाय जीला गौतंबूत नगल से आरुपी को प्रेडक्शन वारंट कर निरिक्षत पौरूस पूरे के निर्तित में कोर्बा लाया गया और कोर्बा में मानी नियलाय कटगोरा से दो दीवस पुलीस इमान लेकर पुलीस द्वारा हिकमत अमिरी से पूछताज किया पूछताज करने पर आरुपी ने अपने अपरार को स्विगार करते बताये कि वहाँ फर्जी कॉल सेंटर चलाता था और ग्रहागों को फशा करके आर्थिक लाप राप्त करता था मिडिया फॉर सपोर्ट कलेमन हरन साहू के साथ संतो सगरवाल की रिपोर्ट